हलो स्टुडेंट मैं डॉक्टर गजिंद पुरही तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहांपर मैं वीडियो अपलोड करता हूँ फॉर इंजिनेरी मैंदमेटिक्स बीएस से इस तो नहीं वाला चैनल इस पर मैं जो शॉट ट्रिक्स है और शॉट रिविजन य स्टेटमेंट और यह क्या बोलता है कि इस एनी इंटीजर देन कॉस्ट टीटा प्लस आयोटा साइन थीटा पावर एन इसकी पावर एन कर दूं तो यहार कोई मतलब नहीं इसकी पावर यह क्या होगा आयोटा एन थीटा हो जाएगा प्लस आयोटा साइन थीटा हो जाएगा तो फो नहीं होगा कुछ नहीं एंगल से मल्टीप्ला हो जाता है तो पावर जो होती है इसका रिजन यहां पर यह और इसके हल्ब से हम यहां पर यहां प सी ती के रूट से निकाल सकते हैं लाइक अगर हमारे पास QB root of unity दे रहा है या फिर fourth root of unity है या फिर nth root of unity है तो कैसे हम इसके roots निकालते हैं देखिए आप तो सिंदेखे question हमारे पास यहाप है find the all values of minus 1 power 1 by 3 या फिर exam में यह question यह से भी पूछ ले जाता है कि find all root of x q plus 1 is equal to 0 तो हम क्या करेंगे अगर मैंसे से यह दे रखा हमारे पास तो हम यहापी क्या करेंगे यह आएगा x q is equal to minus 1 it applies x is equal to minus 1 power 1 by 3 अब हम जानते कोस और साइन में इसी कौन सी एंगल होता है इस पर यह minus 1 देता हम जानते कोस पाई है 3 पाई है 75 पाई है 7 पाई इन सब की विल्यों क्या होती minus 1 होती रहे तो मैं एसको ऐसा लिख सकता हूं x is equal to minus 1 पाई प्लस आयोटा पाई साइन 2R प्लस वन वाई मैं अगर ऐसाा लेक में पावर वन ठी तो हम जानते साइन ये तो हर प्लस पाई की विल्यू क्या होती सईन की जीरू होती है और इसकी वाई हम जानते है एं आर यहां पर 2R plus 1 by 3 pi प्लस Iota साइण यह आएगा हमारे पास 2R plus 1 pi by 3 अब हम जानते हैं सबसे बहुत हम यहाँ पर क्या करते हैं R की विलिए 0 रखते हैं हम रूट निकाल रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास X 0 आजाएगा पहला रूट आजाएगा तो X 1 लेलों साथ आचा रहेगा हना फस्स रूट के आएगा क्योंकि जिससे हम R की विलिए निकाल रखते जाएंगे वैसे रूट से रूट निकल जाएगा तो R की विलिए 0 रखेंगे तो हमारे पास इसकी विलिए आएगी cos pi by 3 plus Iota sin pi by 3 हो जाएगा हम जानते हैं cos pi by 3 की value हमारे पास क्या ओदेशन root 3 1 by 2 होता और यह हमारे पास sin pi by 3 जो होता हो रूट 3 by 2 होता राइग तो हमारे जानते हैं कि X 1 is equal to यह हमारे पास 1 by 2 plus Iota यह हमारे पास root 3 by 2 हमारे पास यह विलिए आजाएगे इसको हम लिखेंगे तो 1 plus Iota root 3 by 2 हो जाएगा राइट इसी टाइप से हमारे की value 1 रखने हैं जब 1 रखेंगे तो हमारे पास second root हो जाएगा इसका 1 रखेंगे तो क्या है तो क्या है तो 2 plus 1 3 हो जाएगा 3 सा 3 cancel तो यह आएगा cos pi plus Iota sin pi हो जाएगा राइट जब 2 रखेंगे तो 3rd root हमारे पास क्या है तो 2 रखेंगे तो यह आजएगा 5 pi by 3 plus Iota sin 5 pi by 3 हो जाएगा और हम जानते है कि cos 5 by 5 5 by 3 की विलिए हमारे पास 1 by 2 होता है क्योंकि जब इसको solve करेंगे तो फॉर्थ कोड़ेट में आएगा 2 pi minus pi by 3 2 pi minus pi by 3 4th quadrund में plus plus होता है और sin negative होता है तो यहां से हमारे पास इसकी विलिए हो जाएगी 1 by 2 minus Iota root 3 by 2 1 minus Iota root 3 by 2 यह हमारे पास क्या है इसका root होगा तो इस तरह से यहां पर इसकी यह हमारे पास क्या होता है इसका 3rd root होता है एक हमारे पास यहां पर omega हो जाएगा और एक हमारे पास क्या हो जाएगा हमें ऐसे एंगल की रखने जहां पर इसकी विलिए क्या हो रही है वन हो रही है ना क्योंकि देखो अल्टिक आप बोलोगा साइन भी तो हो सकता है पर जैसे साइन में वेह पास इसकी विलिए हो जाएगी सब्सक्राइब पास क्या है रहा जाए गांल में आजाएगा है लुछ ऑ्त बास हो जाएगा बूार कुर पर घृन के finans ही Brえー करेंगे तो सुनिया हमारे पास सेकंड रूट आ जाएगा तो यह हमारे पास सेकंड कॉटरेट में और सेकंड कॉटरेट में कोस हमारे पास कहता नेगर्टीव होता है तो यहां से यह जब हम आर की वेलिय रखेंगे तो हम टू रखेंगे दिए हमारे पास क्या आएगा सुन हमारे पास नेक्स्ट आजाएगा एगा यह वह प्लॉस् करेंके सुन यह तो हमारे पास waar अएगा और यह भी हमारे पास नेगटिव हो जाएगा दोनों नेगटिव होते हैं क्योंकि थे अगर हमारे पास यहां परवर one by four दे रहा तो क्या करना है तो power oneby हुआ हो मतलब fourth root of unity की बात करेंगे तो कैसे करेंगे सब्सक्राइब मैं आपके सामने करके solve करके बताता हूँ एक आप कर सकते है जिसे हमारे पास दे रखा x power 4 plus 1 is equal to 0 तो सुनी आएगा x power 4 minus 1 तो यह आएगा x power 4 पाइगा प्लस आयोटा साइन यह आएगा 2r plus 1 पाइगा power 1 by 4 हो जाएगा यह ले लेंगे तो x is equal to यह आएगा हमारे पास cos 2r plus 1 by by 4 plus आयोटा साइन 2r plus 1 by by 4 हो जाएगा हम जानते हैं यह आप हमारे पास क्याता है सेकंड कॉटेट में आता है क्योंकि लाइक हमारे पास 5-5 by 4 आएगा तो सेकंड कॉटेट में यह नेकटिव हो जाता है और यह तो पॉजिटीव ही रहता है यह तो रखेंगे तो सुन यह आए हमारे पास यह तो यह तो रखेंगे तो यह आएगा हमारे पास 5-5 by 4 प्लस आयोटा साइन 5-5 by 4 होगा तो सुन यह यह पास थर्ड कॉटेट में आता है और थर्ड कॉटेट में दोनों ही नेकटिव होते है तो सुन यह आएगा हमारे पास माइनस 1-1 by root 2 हो जाएगा अगर हम बात करें R की वेल्यू 3 के बारे में 3 रखेंगे तो 6 और एक साथ तो यह आएगा X4 is equal to cos 7 pi by 4 plus iota sin 7 pi by 4 सुन यह 4th कॉटेट आतार 4th कॉटेट में cos प्लस का होता है यह 1 हो जाएगा और यह iota तो नेकेटिव ही रहेगा तो यह हमारे पास चारों क्या होते है इसके root होते है इसी टाइप से आप इसकी root भी बहुत इसली निकाल सकता है तो सुन यह आपको समझाने कोशिश करें तो आप समझ यह तो आप बहुत इसली निकाल सकते हैं आप बोलो के गुरुजी आप इसो करेंगे तो हमें मालूम है x square minus 1 into x square plus 1 आएगा is equal to 0 तो सरे x is equal to plus minus 1 and plus minus iota आता है अगर आपको यह method सब्सक्राइब निकालना तो मैं बता सकता हूं इस method से हम easily कर सकते हैं जिसे कैसे करेंगे तो हमारे पास यहां पर यहां पर लिखेंगे cos 2rpi plus iota sin 2rpi होता है power 1 by 4, 1 by 4 यहां आजाएगा तो x is equal to यहां आएगा cos 2rpi by 4 plus iota sin 2rpi by 4 idea आएगा अब हम r की value जब हम यहां पर 0 रखेंगे तो हमारे पास x1 आएगा 0 रखेंगे तो सुनी आएगा cos 0 plus iota sin 0 तो हम जानते इसकी value तो 1 होगी जब हम r की value 1 रखते हैं तो 1 रखेंगे तो सुनी यहां पर हमारे पास x2 आजाएगा right 1 रखने पर तो 1 रखेंगे तो 2 by by 4 तो में यहां पर हो जाएगा cos pi by 2 plus iota sin pi by 2 हो जाएगा हम जानते cos pi by 2 0 होता, sin pi by 2 हमारे पास 1 होता तो यहां आएगा इसी टाइब से जब आर की value 2 रखेंगे तो 2 रखेंगे तो 2 रखेंगे तो हमारे पास कियाएगा 4, 4 by 4 तो यह हो जाएगा बारे पास x3 इसके root की बात करेंगे तो सुनी यहाएगा cos I think यह हमारे पास 4 रखेंगे cos pi plus iota sin pi हो जाएगा तो हम जानते हैं यह साइन पाइट जीन होता है cos pi minus 1 हो जाता है इसी टाइप से जब आर की value 3 रखेंगे तो सुनी आएगा X4 जब 3 रखेंगे तो सुनी आएगा वारे पास 6 by 4 तो 6 by 4 मतब कॉस 3 by 2 हो जाएगा प्लस iota sin 3 by 2 सुनी यह तो हमारे पास 0 होता है और यहाँ पे स्क्राइब माइनस 1 हो जाएगे तो माइनस 1 हो जाएगा तो सुनी यह इस तरह से यहाँ पर बहुत इजी लिए रूट निकाल सकते हैं अगर हमारे पास nth root of unity तो टेंश लेने के ज़रूत नहीं ज़रूत नही है कुछ भी आ जाया है आप निकाल सकते हैं आपके सामने एक ग्जामपल वोट समझा देता हूं यह वाला तो मारे पास यहां पर देरिखा है एक्स पावर एंड प्लस 1 इस इकुल टू जाएगा और एक्स पावर वन इस इकुल टू माइनस 1 पावर एंड और हम जानते इस अपाउन एन और प्लस आयोटा साइव यह गाठ टू आर प्लस वन पाई अपन एन आये गा ऐसे फिरम आर की वेलियू जीरो वरं टू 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 रखते जाएंग अप टू एल पास्यापर एंड रूटा जाएंगे अगर आप एन की वेलिए 6 तेरे के तो आर की जाएगा यहां पेमार पास ये गाए अगसए टू कोस फिसदी दूर है न प्लस आयोटा साइन साइन टूर फाइप था इजाए गाई नहीं जाएगा बावर दावर और फिसदी दूर पैट अजयों होगा था इनद या पे एकशोछ इंड डूर पैट पाई जाएगा अगए इसमें एक क्योशन आपको कमेंट बॉक्स में दे रहा हूं और आपसे बोला जारा कि X-POWER 7-1 is equal to 0 अभी मैंने बता उस पर कंसेटे करना तो इसके आपको चार ओप्शन दे रहे हैं तो इसके रूट्स क्या होंगे यह आपको कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताना ह करें देख सकते हैं और दीमा वे ठियोरम के और भी बहुत सारे कंसेटे में चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में उस्पर बहुत जल्दी लिखे आने वाला हूं सुन यहां जाके मेरे चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां आप मुझे इस्टाग्राम पर फोलो कर कर सकते हैं कि सो मच इसका अंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरू देजिए दन्यवाद